हेलो दोस्तों, Pathik lockdown video series two के एपिसोड नंबर नाइन में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत। आज का हमारा टॉपिक है what is the best tool to face turbulent times. Sorry, जब हमारा मन अशांत होता है तो उसको फेस करने का सबसे बेहतर टूल कौन सा है, इसके बारे में हम आज के वीडियो के आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए, ताकि जब भी अगला वीडियो रिलीज़ हो आपको नोटिफिकेशन मिले। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आपके जो कमेंट्स होंगे please put them in the comment section, हमें पढ़ने को बहुत आनंद होगा। यदि आपने प्रीवियस वीडियोस मिस किए तो प्लीज़ टॉप लेफ्ट कार्ड में क्लिक कीजिए, आपको प्रीवियस वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे या प्लेलिस्ट में भी ये वीडियोस के लिंक आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों फिर आगे बढ़ते हैं और हमारे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। What is the best tool to face turbulent times. तो टर्बुलेंस का मतलब क्या होता है? टर्बुलेंस मतलब दोस्तों अशांतता। जब हमारा मन अशांत होता है तो इस सिचुएशन में हमारे मन को शांत कैसे करना चाहिए और उसको फेस करने का सबसे बेहतर टूल कौन सा है। अब टर्बुलेंस कब आता है या मन अशांत कब होता है दोस्तों? तब जब कोई अनप्रेडिक्टेबल और अनएक्सपेक्टेड घटना घटती है, जब कोई चीज़ हम एक्सपेक्ट नहीं करते, अचानक कोई चीज़ घटती है या हमें पता नहीं होता कि आगे क्या होने वाला है, तब जो होता है तब हमारा मन अशांत होता है। ऐसी कौन सी घटना है जिससे हमारा मन हाल ही में अशांत हुआ है? Of course it has been the lockdown. Lockdown में हमारा we all were restless and we all were disturbed. कल ही मैंने एक रोटरी क्लब में एक वेबिनार लिया और वहाँ के ऑडियंस को मैंने ये सवाल पूछा कि आपके हिसाब से ये जो लॉकडाउन हुआ वो आपके हिसाब से पॉजिटिव था या नेगेटिव था। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि 86% लोगों ने कहा कि उनके लिए लॉकडाउन पॉजिटिव था और सिर्फ 14% लोगों ने कहा उनके लिए लॉकडाउन नेगेटिव था। दोस्तों अगर आप मुझे पूछे कि ये लॉकडाउन मेरे लिए पॉजिटिव था या नेगेटिव था, मैं कहूँगा मैं न्यूट्रल हूँ, ना ये पॉजिटिव था ना ये नेगेटिव था। जब कोई भी घटना घटती है दोस्तों तो we should look at it from the prism of reality, जो है वैसे देखना चाहिए, रादर देन उसको हमारे ओपिनियन से कलर करना कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। We should be a realist, we should not be a positive thinker, we should not be a negative thinker. जो है वो है। यदि हम रियलिटी को समझे तभी हम उसको अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स दे सकते हैं, प्रतिसाद दे सकते हैं। एंड अगर हम उसको अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स दे तभी सिचुएशन uh, हमारे पॉजिटिव साबित हो सकती है। The future could be positive for us और it could be the way we want it to be. तो हमने हमारे मन को शांत करने के लिए ड्यूरिंग टर्बुलेंट टाइम्स क्या करना चाहिए। यहाँ से पहले मैं आपको एक साइंस ऑफ प्रॉब्लम समझाना चाहता हूँ। साइंस ऑफ प्रॉब्लम ये कहता है दोस्तों कि हर एक प्रॉब्लम की एक लाइफ होती है और जब वो लाइफ खत्म हो जाती है वो प्रॉब्लम अपने आप चला जाता है। अब ट्रिकी पार्ट ये है दोस्तों कि किसी को ये नहीं पता होता कि इस प्रॉब्लम की लाइफ कितनी है। कोई कोई प्रॉब्लम एक दो दिन में ख़त्म हो जाते हैं, कई चंद घंटों में ख़त्म हो जाते हैं, कई कई प्रॉब्लम्स कोई हफ्तों तक चलते हैं और कई प्रॉब्लम्स कई सालों तक चलते हैं। जैसे लॉकडाउन हमको गए साल लगा कि एक साल में ख़त्म हो गया, बट सेकेंड वेव आई और हमें पता चला प्रॉब्लम अभी जारी है। तो ये ट्रिकी पार्ट है। आ, पर जब उसका लाइफ ख़त्म होता है प्रॉब्लम अपने आप चले जाता है। अब इसके खाली थ्री एंड रिजल्ट हो सकते हैं। आ, पहला एंड रिजल्ट ये हो सकता है जो सबसे अनवांटेड है, अनडिजायरेबल है, इज जैसे ही प्रॉब्लम खत्म होता है उसके साथ आप भी खत्म हो जाते हो। दैट मीन जैसे कोविड में बहुत से लोग <clears throat> they they died because of Covid, उनकी मृत्यु हो गई बिकॉज ऑफ कोविड, तो प्रॉब्लम समाप्त हो गया, उनके साथ उनका लाइफ भी समाप्त हो गया। So the problem ends and along with that you also end. That is the most undesirable end. दूसरा एंड ये हो सकता है कि प्रॉब्लम खत्म हो जाता है बट जाते जाते आपके मन में वो एक डर पैदा करके जाता है, आपके कॉन्फिडेंस को हिला के जाता है and it hits you very hard. और तीसरा मोस्ट डिजायरेबल आउटकम ये हो सकता है कि प्रॉब्लम चला गया पर जाने से पहले आप प्रॉब्लम को आप सुला देते हो and you emerge as a winner, you emerge as a more confident person. हमें ये परिणाम की तरफ काम करना है। तो जब भी हमारा मन अशांत हो तो हम दो में से एक रिस्पॉन्स चूज कर सकते हैं। पहला रिस्पॉन्स है कि हम डर, <coughs> fear, that means we get engulfed by fear, हम uh, भयभीत हो जाते हैं एंड वी फ्रीज, हम एक्शन नहीं करते और हम फिर बोलते हैं कि अरे ये सिचुएशन इतनी डिफिकल्ट है, नाउ लेट मी वेट, मैं रुक जाता हूँ, जब ये सिचुएशन थोड़ी सुधर जाएगी फिर मैं कुछ करूँगा। Now that is called a degeneration mode और इस मोड में हमें स्लिप नहीं करना है दोस्तों, बिकॉज उससे क्या होता है मैं आपको अभी स्क्रीन पे दिखाता हूँ। जैसे आप देख रहे हो, <clears throat> बट उससे पहले दूसरा रिस्पॉन्स, दूसरा रिस्पॉन्स है दोस्तों faith. Instead of fear you can have faith. Faith मतलब आप में एक श्रद्धा होती है कि आ, मुझे आगे क्या होने वाला है ये पता नहीं, आ, मुझे आगे जो सवाल आने वाले हैं उनके जवाब भी पता नहीं, बट मुझे ये डेफिनेटली पता है कि मैं जवाब ढूंढ के निकालूंगा and I am going to emerge as a winner. That is called faith. और यदि आप में फेथ आ गया तो you get into the creation mode. अब बड़ी दिलचस्प बात यह है दोस्तों कि फियर और फेथ दोनों एफ से शुरू होते हैं, बट वो दिलचस्प बात नहीं है। दिलचस्प बात यह है कि दोनों ही इनविजिबल है। आप किसी को देख नहीं सकते हो, ना आप भय को देख सकते हो, ना आप श्रद्धा को देख सकते हो, but you can feel it, you can feel fear, you can feel faith. So अगर दोनों ही इनविजिबल है और अगर चॉइस है, why not choose faith? Because यदि आप फेथ चूज करते हो और फियर चूज करते हो, होता क्या है? देखिए दोस्तों, अगर आप <clears throat> फियर चूज करते हो तो आप सिंकिंग मोड में स्लिप हो जाते हो। और सिंकिंग मोड में क्या होता है, इट स्टार्ट्स विथ फियर. आप पहले डरते हो, डर के बाद आपके मन में संशय निर्माण होता है, that means you have a doubt.
You start doubting your future, आप अपने फ्यूचर को डाउट करते हो, अपनी एबिलिटी पे डाउट करना लगते हो। अगर इस डाउट पे आपने काबू नहीं पाया तो बहुत ही जल्द इसका रूपांतर होता है एंग्जाइटी में। आप एंग्शियस हो जाते हो, रेस्टलेस हो जाते हो। आपने एंग्जाइटी पे काबू नहीं पाया तो उसका कन्वर्जन हो जाता है स्ट्रेस में। अब स्ट्रेस होने के बाद of course it affects you mentally, it affects you physically, आपकी सोच पे परिणाम होता है। और यदि आपने स्ट्रेस पे भी काबू नहीं पाया तो you will slip into something called depression. और यदि आप डिप्रेस्ड हो गए तो आप बेचारे हो जाते हो, you get into the victim mode. और फिर जैसे हमको लाइसेंस मिल जाता है कि हम कुछ ना करें, हम खुद प्रॉब्लम बन जाते हैं, तो हम प्रॉब्लम क्या सॉल्व करेंगे। यदि कि लेकिन दोस्तों अगर हमने चूज किया फेथ को <clears throat> तो हम चले जाते हैं थिंकिंग मोड पे। यहां आप देखिए स्पाइरल उल्टा हो गया है। तो वी स्टार्ट विथ फेथ. यदि आप में फेथ हो तो तुरंत आप एक्शन मोड में चले जाते हो। बहुत सारे या कई सारे 99% ऑफ द बिजनेस प्लान्स इसलिए फेल होते हैं दोस्तों बिकॉज उनका रियलिटी से कोई वास्ता ही नहीं होता है। वो पेपर पे बनाए होते हैं। जिस दिन वो बिजनेस प्लान मार्केट में चले आके रियलिटी में फेस हो जाते हैं, कस्टमर को मिलते हैं, तभी वो फेल हो जाते हैं। So there is no better teacher than the reality. तो जैसे ही आपके सामने प्रॉब्लम हो और फेथ हो, आप एक्शन मोड में चले जाओ। जैसे आप एक्शन करने लगोगे आपको ज्ञान प्राप्त शुरू होता है। You start understanding the situation and as you start understanding the situation आपका कॉन्फिडेंस <clears throat> इंक्रीज होना शुरू होता है और उसी से जो भी अचीवमेंट होती है वो अचीवमेंट होती है। अब <clears throat> ये किस्सा और थोड़ा डेप्थ में समझाने के लिए मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं what I call as the mind compass. या आप देख सकते हो जैसे कंपस में होते हैं ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, हमारे पास फोर क्वाड्रेंट्स है और इसमें दो फैक्टर्स है। पहले ही आपकी सोच और आपकी समझ। आप जो घट रहा है आपके सामने, जो जो सिचुएशन आपके सामने है, उस सिचुएशन को आप कितनी बेहतर समझ सकते हो और ये सिचुएशन आपके लिए पॉजिटिव है या नेगेटिव है। आ, अब ये दोनों अगर आपके लिए सही होगी, दैट मीन्स अगर आप सिचुएशन की सिचुएशन को समझ सकते हो और एनवायरनमेंट आपके लिए फेवरेबल है, तो आप चले जाते हो क्वाड्रेंट नंबर वन में, जिसको हम बोलते हैं गुड टाइम्स। अब इसका अगर मैं आपको एग्जांपल देना चाहूं तो वो है मार्च 2020 में जैसे ही पैंडेमिक स्ट्राइक हुआ, स्टॉक मार्केट बिल्कुल क्रैश हो गया। सेंसेक्स 45,000 से सीधा गिर गया 25,000 पर और सब लोगों ने अपने स्टॉक्स बेचना शुरू कर दिए बिकॉज हम किसी को ये पता ही नहीं था कि कोविड क्या है, कितने दिन चलेगा, हम इस क्राइसिस में से जीवित बाहर आने वाले हैं कि नहीं, हमारी नौकरियां टिकने वाली है कि नहीं, बिजनेसेस चलने वाले हैं कि नहीं। और सबको चाहिए था कि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा कैश हो, पैसा हो, ताकि अगला साल अगर ठीक नहीं हो तो हमारे पास एटलीस्ट जीने के लिए पैसा होना चाहिए। तो सबने अपने स्टॉक्स बेचना शुरू किया, <coughs> बड़े बड़े इन्वेस्टर्स ने भी बेचना शुरू किया।
और कईयों को तो एक साल तक समझ में नहीं आया कि ये सिचुएशन क्या है, और जिनको ये समझ में नहीं आया ये सिचुएशन क्या है, और because of Covid situation already environment हमारे लिए अनफेवरेबल थी, तो वो सारे स्लिप हो गए क्वाड्रेंट नंबर थ्री में, जिसको हम बोलते हैं डिप्रेशन क्वाड्रेंट। वो सारे डिप्रेस हो गए और वो सारे फ्रीज हो गए, आ, उनका कॉन्फिडेंस हिल गया। पर जो इंडिया के बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं, जैसे रामदेव जी अग्रवाल या राकेश झुनझुनवाला जी, उनको एक दो महीने में ही एक लॉजिक समझ में आया कि अल्टीमेटली एक फ्लू है, ये कोई कैंसर नहीं है, वो एक दो तीन चार पाँच साल में चला जाएगा, मगर दुनिया रुकने वाली नहीं है। और ये जो बिजनेसेस है, जो कंपनीज है, जिनके शेयर्स आज नीचे आ गए हैं, उनके असेट्स भी अगर बेचे आप तो असेट्स में से भी इतना पैसा आएगा कि आपका नुकसान कभी नहीं हो सकता। इतने कम दाम में ये कंपनीज के शेयर्स मिल रहे हैं। और ये समझ जैसी ही उनके पास आ गई, उन्होंने एनवायरनमेंट को अपनी तरफ फेवरेबल कर लिया और उन्होंने शेयर्स खरीदना शुरू किया। और उन्होंने इतने सारे शेयर्स खरीदे कि अगले आठ महीनों में शायद गए आठ दस साल में जितना प्रॉफिट्स किसी ने नहीं कमाया उतना उन्होंने अगले आठ दस महीने में कमाया। और वो रह गए क्वाड्रेंट नंबर एक में, और काफ़ी सारे लोग आ गए क्वाड्रेंट नंबर थ्री में। अब हम समझते हैं क्वाड्रेंट नंबर टू और quadrant number three. Quadrant number two एक ऐसा क्वाड्रेंट है जहां आपको समझ तो है, जैसे कि आपको पता चलेगा चलो ये कोविड है और मेरा प्रेजेंट बिजनेस अभी चलने वाला है नहीं, पर यदि मैं एक नए प्रोडक्ट पे काम करूं, एक डेढ़ साल में नया प्रोडक्ट लाऊं और लॉन्च करूं, तो शायद आ, <clears throat> मेरे अच्छे दिन आ सकते हैं। अब ये समझ आपके पास है, मगर आज एनवायरनमेंट आपके लिए फेवरेबल नहीं है, शायद आपके पास पैसे नहीं है, शायद आपके पास लोग नहीं है। ऐसे में आदमी <clears throat> भयभीत हो सकता है, और अगर वो भयभीत हो गया तो वो क्वाड्रेंट नंबर थ्री में स्लिप हो जाएगा। मगर आपके पास चॉइस है, अगर आप फेथ चूज करते हो और अपना काम करने लगते हो तो आप अपवर्ड स्पाइरल पे जा सकते हो। और यदि एक डेढ़ साल में जैसे ही प्रॉब्लम चला जाएगा, या तीन साल में या चार साल में आपके अच्छे दिन आ सकते हैं, and you could go to quadrant number one. वैसे ही हम अब देखते हैं क्वाड्रेंट नंबर थ्री की तरफ। क्वाड्रेंट नंबर थ्री में आपको समझ बिल्कुल नहीं है, आपको समझ में नहीं आ रहा है हो क्या रहा है, बट सिचुएशन आपके लिए फेवरेबल है। अचानक शायद आपके प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ गई है, या फिर आपकी नौकरी में आपको ओवर टाइम करने मिल रहा है, और या आपको बढ़त मिल गई है बिकॉज ड्यूरिंग कोविड आप घर में बैठ के काम कर सकते हो और कंपनी की भी तरक्की हो रही है। अब ऐसे में तरक्की हो रही है बट हमें समझ नहीं है सब हो क्यों रहा है। तो ऐसे में अगर हमारा मन अशांत हो तो हम एरोगेंट हो सकते हैं, हमें ये गलतफहमी हो सकती है कि ये सब अच्छाई मेरे वजह से हो रही है, पर आपको ये समझ होनी चाहिए कि ये सब अच्छाई हो रही है बिकॉज एनवायरनमेंट आपको फेवर कर रही है। अगर आप में ये समझ होगी तो आप चूज करोगे लर्निंग को, आप नई नई चीजें सीखोगे ताकि अच्छे दिन की तरफ आप बढ़ सकोगे, और यदि कल एनवायरनमेंट अनफेवरेबल भी हुआ तो भी आप इजीली अडेप्ट कर सकते हो। तो इस तरीके से अगर आप ये कंपास का यूज करो तो आप हमेशा पॉजिटिव क्वाड्रेंट या moving towards quadrant number one जा सकते हो। पर वहाँ जाने के लिए आपका मन शांत होना बहुत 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 नेसेसरी है। और अब मैं आपको बताने वाला हूँ वो कौन सा टूल है जिससे आपका मन शांत हो सकता है। और दोस्तों वो टूल है मेडिटेशन, ध्यान करना। तो दोस्तों <clears throat> मेडिटेशन सीखिए और हर रोज मेडिटेशन कीजिए। जितना आपका मन शांत होगा उतना आप रियलिटी को एक्सेप्ट कर पाओगे, और रियलिटी को अगर आप एक्सेप्ट ही नहीं समझ भी पा सकते हो तो आप उसको अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स या प्रतिसाद दे पाओगे। ऐसे में होता क्या है, यदि जब आप मेडिटेशन करते हो और ध्यान करते हो तो आप किसी चीज को पॉजिटिव नहीं देखते हो या नेगेटिव नहीं देखते हो, जैसे है वैसे देखते हो। और आप शांत मन से अगर रियलिटी को देखोगे तो रियलिटी को समझोगे, अच्छे डिसीजंस ले पाओगे और इसी तरीके से आप एनवायरनमेंट के साथ अडेप्ट कर पाओगे और आप रिलेवेंट हो जाओगे। और यही बहुत सारे लोगों ने किया है जिनके लिए lockdown has proved to be a boon, उनके लिए एक वरदान हो चुका है, ना कि कोई कर्स। और आप ऐसा करोगे तो आप स्थितप्रज्ञ बन सकते हो। स्थितप्रज्ञ मतलब बाहर की परिस्थिति जैसे भी हो आपका मन शांत रहेगा and you are able to give appropriate response. इस सिलसिले में I would like to end this video with a wonderful example. मेरे गुरु हैं मधुकर तळवलकर जी, जो जो हेल्थ में इंडिया में पायनियर समझे जाते हैं और पूरे एशिया में हेल्थ इंडस्ट्री में आईपीओ लाने वाली उनकी कंपनी सबसे पहली थी तळवलकर फिटनेस लिमिटेड। तो उनका कल इंटरव्यू मैं सुन रहा था और उन्होंने कहा कि यदि आपको कोई भी सिचुएशन में मन को शांत रखना है तो आपके पास थ्री थ्री फैक्ट्रीज होनी चाहिए। नंबर एक है आइस फैक्ट्री जो सर पे होनी चाहिए, मतलब दिमाग हमेशा ठंडा होना चाहिए। नंबर टू शुगर फैक्ट्री जो जुबा पे होनी चाहिए, तो आप हमेशा मीठी बातें करो और कड़वी बातें कभी ना करो। और number three you should have a satisfactory, that means आपने हमेशा लाइफ में फुलफिल्ड होना बहुत ज़रूरी है। ये कैसे हो सकता है, उसकी एक जिंदा मिसाल वो खुद है। जब उनकी कंपनी को दो तीन साल पहले बहुत बड़ा घाटा हुआ बिकॉज उनके पार्टनर्स ने बहुत बड़ा फ्रॉड कमिट किया और कंपनी की हालत बहुत ख़राब हो गई, स्टॉक प्राइसेस क्रैश हो गए और तळवलकर ये नाम भी ख़राब हो गया। तो उस साल मैं हर एक जनवरी को उन्हें मिलने जाता हूँ, बट उस साल मेरी हिम्मत नहीं उनको फ़ोन करने की because I was worried sir पता नहीं कैसे होंगे, उनकी मेंटल स्टेट कैसी होगी। और आठ दस दिन बाद मैंने बड़ी हिम्मत जुटा के उनको फ़ोन किया, उनको मिलने चला गया और मैंने कहा सर मैं हर साल आपको मिलने आता हूँ, तो डेफिनेटली उनको बुरा लगा था। उन्होंने कहा पर इस साल बहुत बिजी थे शायद तुम आए नहीं एक जनवरी को। तब मैंने उनको सच्चाई बयां करके बोला कि सर ऐसे नहीं है, मैं हिम्मत नहीं जुटा पाया आपको मिलने को बिकॉज जब मैंने ये न्यूज़पेपर्स में पढ़ा कि कंपनी को इतना बड़ा नुकसान हुआ है, मुझे पता नहीं चला कि आपकी मेंटल स्टेट कैसी होगी। नहीं नहीं मैं तो ठीक हूँ, मैं खुश हूँ। सैड तो हुआ डेफिनेटली Sameer, मैंने गलत पार्टनर्स चुन लिए। कभी पार्टनरशिप करोगे तो सही लोगों को चुनो, लोगों की पर, लोगों की परख करके उनको पार्टनर्स बनाओ। मैंने गलती की, बट ठीक है, लाइफ में ऐसे होता है। आ, मैंने उनके साथ झगड़ा नहीं किया बिकॉज अगर झगड़ा करेंगे तो हम इस आ, मसले का हल नहीं ढूंढ पाएंगे।
मैं तो बड़ा सरप्राइज हो गया कि इतना नुकसान होने के बाद इनमें जरा भी एंगर नहीं है, जरा भी चिढ़ नहीं है, जरा भी रिवेंज की भावना नहीं है। उनका मन फिर भी शांत था। तो दोस्तों, ये जिंदा मिसाल है स्थितप्रज्ञ होने की। इनफैक्ट उस इंटरव्यू में उनको पूछा गया कि आपके लाइफ का सब सुखद मोमेंट कौन सा था, what was the happiest moment, उन्होंने कहा कि मैं ये आंसर नहीं कर पाऊंगा बिकॉज मैं हमेशा खुश रहता हूँ। आज मैं आपको इंटरव्यू दे रहा हूँ, मैं खुश हूँ, <coughs> मैं फुलफिल्ड हूँ, मैं हैप्पी हूँ, और लाइफ ऐसे ही होना चाहिए। कोरोना आए या जाए, बिजनेस में फ़ायदा हो या नुकसान हो, your mind should be calm and उसके लिए बेस्ट टूल है मेडिटेशन। सो दोस्तों, ध्यान सीखिए और अगर आपको ध्यान करना ऑलरेडी आता है तो उसको रोज कीजिए। तो आज के वीडियो में it was about meditation, so I hope you do meditation. कई जगह आप सीख सकते हो, हमारा एक ऑनलाइन कोर्स है आर आई एफ, जिसमें भी हम मेडिटेशन सिखाते हैं, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हो। But please meditate, keep a calm mind, be happy. So have an ice factory, keep a cool mind, have a sugar factory, हमेशा मीठी बातें कीजिए, एंड हैव अ सेटिस्फैक्ट्री, हमेशा खुश रहिए। आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले हफ्ते नए वीडियो के साथ। Till then, thank you very much, God bless and take care, bye bye.